नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल Shubh Ya Ashubh में। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप अपनी जन्म तिथि अपनी date of birth से काफ़ी हद तक पता कर सकते हैं कि आपकी सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं? इस विषय पे लगभग 9 महीने पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसपे 1 मिलियन से ऊपर व्यू और लगभग 26,000 सवाल मेरे से पूछे गए हैं। सवाल लगातार आ रहे हैं और प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा है कि मैं उन सवालों के जवाब दे पाऊं, इसलिए इस टॉपिक की क्लैरिटी के लिए मैं ये वीडियो दोबारा बना रहा हूं। उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहेंगे और जैसा मैं आपको बता रहा हूं वैसे अगर आप करेंगे तो आप जान पाएंगे कि आपकी सरकारी नौकरी लगने के योग क्या हैं, अगर नहीं बन रहे हैं तो किन कारणों से नहीं बन रहे हैं और उन कारणों को आप कैसे हटा सकते हैं और एक अच्छी सरकारी नौकरी पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मान लीजिए जिस व्यक्ति का हम जानना चाहते हैं कि सरकारी नौकरी लगेगी या नहीं, उसकी जन्म तिथि है 28 जून 2009, 28/6/2009। ये वीडियो lo shu grid पे आधारित है। लेफ्ट में हमने एक स्टैंडर्ड lo shu grid बनाई हुई है और राइट में आप जो देख रहे हैं वो एक ब्लैंक lo shu grid है। इसमें हम अपनी जन्म तिथि के हिसाब से नंबर निकालेंगे और भरते जाएंगे। बहुत ही आसान कैलकुलेशन है। सबसे पहले क्या करते हैं कि आपकी date of birth में जितने भी नंबर आ रहे हैं उन सबको लिख लीजिए। केवल एक अंक मत लिखिए, वो होता है जीरो, क्योंकि lo shu grid में जीरो का कोई भी महत्व नहीं होता। तो इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो डेट का 28 का 2 और 8 मैंने लिख दिया, मंथ का 6 लिख दिया और ईयर का 2 और 9 लिख दिया, क्योंकि डबल जीरो टू थाउजेंड नाइन में डबल जीरो कंसीडर नहीं होता। तो date of birth में केवल यहां पर मेरे को कितने नंबर मिले, 5 नंबर मिले, 2 8 6 2 9। एक बार फिर से बोल रहा हूं कि lo shu grid में जीरो का कोई महत्व नहीं होता। अब आते हैं इन नंबरों को भरने पे, 2 8 6 9 2 पे। तो जहां पर स्टैंडर्ड lo shu grid में 2 है वहां पर मैंने 2 लिख दिया, जहां पर 8 है 8 लिख दिया, जहां पे 6 है 6 लिख दिया, जहां पे 2 एक बार और आ गया, रिपीट हुआ है 2, और 1 आ गया 9।
अब आता है मेरा सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप क्या होता है, आपका मूलांक या ड्राइवर नंबर निकालना। बहुत ही आसान होता है। मूलांक हमेशा सिंगल डिजिट में होता है। तो अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 1 से लेके 9 तारीख के बीच में हुआ है तो आपका मूलांक सीधे-सीधे वो तारीख हो जाती है। अगर आपका जन्म 2 तारीख को हुआ है तो आपका मूलांक 2 है। अगर आपका जन्म 5 तारीख को हुआ है तो आपका मूलांक 5 है। पर अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 10 से लेके 31 तारीख के बीच में, बिटवीन 10 टू 31 हुआ है, तो मूलांक निकालने के लिए हम क्या करेंगे, उसके दोनों अंकों को जोड़ देंगे। जैसे यहां पर एग्जाम्पल जो हमने लिया है उसका जन्म जो है 28 को हुआ है, तो मैं क्या कर दूंगा, 2 प्लस 8, गलती से 9 लिख दिया है, पर 2 प्लस 8 इक्वल टू 10। 10 एक डबल डिजिट नंबर है तो उसको भी मेरे को सिंगल डिजिट में चेंज करना पड़ेगा, तो 1 प्लस 0 इक्वल टू 1। सेम वे अगर किसी का जन्मदिन 25 को आता है तो 2 प्लस 5 इक्वल टू 7, 31 को आता है 3 प्लस 1 इक्वल टू 4, 16 को आता है तो 1 प्लस 6 इक्वल टू 7। ऐसा करके हम क्या निकाल लेंगे, मूलांक या ड्राइवर नंबर निकाल देंगे। तो ये सेकंड स्टेप में जो मूलांक आया वो आ गया 1। अब इस मूलांक को भी मैंने lo shu grid में 1 पे भर दिया। इसके बाद थर्ड स्टेप में निकालते हैं भाग्यांक या जिसको कंडक्टर नंबर भी कहते हैं। कंडक्टर नंबर कैसे निकालेंगे कि फर्स्ट स्टेप में जितने भी नंबर थे उन सबको ऐड कर लीजिए। फर्स्ट स्टेप में कौन-कौन से नंबर आए थे, 2 8 6 2 9, यानी आपके date of birth में जितने भी नंबर हैं उन सबको ऐड कर लीजिए। इसका एडिशन यहाँ पे इस एग्जाम्पल के लिए आया 27, जो एक डबल डिजिट नंबर है, नहीं ले सकता। मैं क्या कर दूंगा, उसको 2 प्लस 7 कर दूंगा इक्वल टू 9। तो ये 9 मैंने यहां पर ले लिया और ये 9 मैंने lo shu grid में भर दिया। तो आपको केवल 3 काम करने हैं। फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, date of birth में जितने नंबर है उन सबको लिख लीजिए, 0 को छोड़ के। सेकंड स्टेप में जिस दिन आप पैदा हुए, अगर सिंगल डिजिट वाले दिन में पैदा हुए 1 से लेकर 9 के बीच में, तो मूलांक सीधे सीधे वो हो गया। अगर डबल डिजिट है तो ऐड कर दीजिए और उसको सिंगल डिजिट में कन्वर्ट कर दीजिए। और थर्ड स्टेप में भाग्यांक निकालने के लिए क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में जितने भी नंबर है उन सबको ऐड कीजिए, सिंगल डिजिट में चेंज कर दीजिए।
और जो आता है वो आपका क्या होगा, भाग्यांक होगा। हमारी सारी कैलकुलेशन यहाँ पर खत्म हो गई और उम्मीद करता हूँ आपने lo shu grid में अपनी जन्म तिथि के हिसाब से नंबर निकाल लिए होंगे। अब आते हैं इन नंबरों के एनालिसिस पे। lo shu grid के अनुसार जो तीन नंबर मैं आपको बताने वाला हूं, अगर वो आपकी जन्म तिथि में उपस्थित हैं तो मान लीजिएगा कि आपकी सरकारी नौकरी लगने के 99% चांस बनते हैं। सबसे पहला नंबर जो है वो है नंबर एक। numerology की शुरुआत भी नंबर एक से ही होती है। नंबर एक क्या होता है, वो सूर्य देव का अंक होता है। अगर आपकी जन्म तिथि में ये अंक है तो आप अपनी करियर की ऊंचाइयों को छुएंगे। इसके बाद जो दूसरा अंक आता है वो आता है नंबर आठ, जो कि शनिदेव का अंक है। ध्यान रखिएगा, अगर शनिदेव आपके ऊपर कृपा करते हैं तो आपको राजा बना सकते हैं और अगर शनिदेव नाराज होते हैं तो राजा को भी रंक बना सकते हैं। ये अंक lo shu grid में ज्ञान का अंक है। तो दूसरा अंक जो मैंने आपको बताया नौकरी के लिए इंपॉर्टेंट है वो है आठ या एट। इसके बाद जो तीसरा अंक आता है वो आता है नंबर नाइन, मार्स या मंगल का अंक है। ये आपको क्या दिलाता है, फेम दिलाता है। तो अगर आपका करियर अच्छा है, आपके पास ज्ञान अच्छा है, आपका करियर अच्छा है, तो आपको फेम भी मिलेगी और आपकी सरकारी नौकरी मिलने के चांस बहुत ज्यादा बन जाते हैं। और अगर आपकी जन्म तिथि में ये तीनों अंक में से कोई भी अंक नहीं है तो क्या ऐसा है आपकी सरकारी नौकरी नहीं लगेगी? नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ उपाय ऐसे होते हैं जिनको करके आपकी सरकारी नौकरी लग सकती है। तो अगर आपकी जन्म तिथि में से एक, आठ, नौ इनमें से कोई भी अंक मिसिंग है तो आपको क्या करना है, आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलिए और जो भी अंक मिसिंग है, एक मिसिंग है या आठ मिसिंग है या नौ मिसिंग है, इन तीनों अंकों के लिए मैंने उसमें उपाय बताया हुआ है। आप अगर उस उपाय को करते हैं तो आपकी सरकारी नौकरी लगने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को पक्का लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लगातार लाते रहें। अगले वीडियो तक के लिए राधे राधे।